नमस्कार मैं हूँ तोरल और आप देख रहें ततकाल नियुज लाइफ मनीपूर में महिलाओं को निर्वस्त करके घुमाने के मामले में पुलिस ने साथवे आरोपी को गिरफतार कर लिया है अब पुलिस सोशल मीडिया पर साजा किये गए वीडियो में दिख रहें अन्य आरोपीयों की गिरफतारी के लिए भी जगड़ जगड़ तलाशी अभियान चला रही है इसी घटना को लेकर अभी तक पुलिस ने कुल साथ लोगों को गिरफतार किया है जिन में एक नाबालिक भी शामिल है पुलिस फिलाल गिरफतार आरोपीयों से पूछताच के आधार पर अन्य आरोपीयों तक पहुशने का प्रयास में लगिवी है बता देकी महिलाओ को निर्वस्त घुमाने का यह वीडियो चार मई को बताया जा रहा है इस वीडियो को कुछ समय पहले ही सोशल मीडिया पर साजा भी किया गया था जिसके बाद इसकी विरोध में पूरे मनीपूर में प्रदर्शन का दोर शुरू हो गया था गौर तलब है कि मनीपूर वीडियो मामले को लेकर सुप्रिम कोट ने स्वस्ति संध्यान लेते वे बीते गुरवार को केंद्र और मनीपूर सरकार से अपरादियों को जवाब दे ठहराने के लिए उठाए गए कदमों के संबंध में अदालत को अवगत कराने को कहा था अटानी जनरल वेंकट रमनी और S.G. तुशार महता को तलब करती हुए C.G.I. डिवाइट चंद्रचूर ने घटना के संबंध में गहरी नाराजगी व्यक्त करती हुए सरकारों को अल्टिमेटम दिया था कि या तो उनके खिलाफ कारवाई की जाए वरना अदालत दखल देगी इस घटना को पूरी तरह से अस्वी कारिय बताती हुए C.G.I. ने कहा कि लेंगिक हिंसा के कायम रखने के लिए सांप्रदाइक संगर्ष की शेत्र में महिलाव को एक साधन के रूप में इस्तमाल करना मानव दिकार का घोर उलंगन और अतिक्रमन है उन्होंने कहा कि इससे कोई फरक नहीं पड़ता है कि वीडियो हालिया है और मै का है